मुकेश अम्बानी, he is rich because he was born in the rich house पैसा जब कोई कमाता है ना भारत में उसको evil माना रहा अब आप देखो Bill Gates को, वो अपना सारा पैसा लगा रहा है, right? वो तो charity वे रेटी कर रहा है? Instagram पे creator जो बहुत समय से आ रहा है content create कर रहा है, create कर रहा है, create कर रहा है तो message deliver नहीं होते थे Instagram ने जो बनाया है, Twitter का competitor Thread, fail हो गया, हमने एक price money रखी है एक लाख US dollars I think so, Congress की private meeting में मार्क Zuckerberg ने एक statement दिया था जो भी चीज दुनियावालों के लिए अच्छी हो, फेस्बुक के लिए अच्छी नहीं है तो हमारे friends में कहते हैं, this is a new East India company work करती है, आप जानना चाहते हो कि social media वाले पैसे कैसे कमाते है आप खुद भी अगर थोड़ा पत पैसे कमाना चाहते हो साथ में आप जानना चाहते हो कि UK की life में, इंडिया की life में क्या difference है, और अगर आप जानना चाहते हो कि एक Instagram का बहुत बड़ा competitor आ रहा है market में, जो पूरी तरीके से शायद खतम करते हैं, तो इस वीडियो को end तक देखना, because आपको बहुत सारी चीजे सीखने मिलेंगी और अब मैं आप लोगों को समय बरबाद नी करूँगा, सीधे चलते conversation पे, and the conversation is with none other than London से आये मेरे दोस्त, दोस्त तो नहीं है, हमारे काफी परिचित ताइप है, but लंडन से आये हैं गगन, and थोड़ा साइग डिस्क्लेमर दे दू, गगन ना लंडन से आये, तो, और वो वहीं पर रहें इतने सालों साल तक, तो Hindi, शायद वो नहीं बोल पाए, वैसे मैंना उनको बहुत इंसिस्ट किया हुआ है, उनको बदले में छोले भटूरे और बहुत सारी चीज़े खिलाई है रिश्वत के तौर पे, तो, hopefully, वो शायद Hindi में बात करें, तो, प्लीज जज मत करना, मैकसिमम टाइम में उनसे Hindi में बात करूँगा, चलते हैं, कॉन्वर्जेशन के तरफ, तो, गगन, इस से पहले, कि हम इस पूरे कॉन्वर्जेशन को शुरू करें, आप अपने बारे में, अगर मैं कहूँ कि आप दो-चार लाइन में अपने बारे में बताईए, तो, आप अपने बारे में क्या बताना चाहेंगे, इंग्लेंड में एक बहुत बड़ा इंडियन लोगों का, और हम लोग जब देखते हैं, दिल्वाले दुनिया ले जाएंगे, उसमें एक डालोग है, आप तो कप्रे देखे, गोगे, इंडिया तो, हम दिल में लेगी गोंते हैं, बलकल, वहाँ पे जो बिर्डिश इंडि कि जो मेरा हमारा जो प्रोजेक्ट है, इंडिया से स्टार्ट हुआ था, जो हम बाद में बात करेंगे, इंडिया इस रीजन वाइ वी स्टार्ट इस, बट मैं प्रोफेशनली एक चार्टर्ड अकांटन हूँ, और मैंने सारी उंबर फाइनस में काम किया है, और उसके यह एक नई सोशल मीडिया कंपनी है, इसका नाम है चैटवाइज, चैटवाइज, और यह आप सोच सकते हैं एक तरह का इंस्टाग्राम है, लेकिन इट विल बी ओन बाइ, लोट सुपीपल, ओल उफ यू, मतलब इंस्टाग्राम अगर आप देखें, तो हू ओंस इट, मा और सब ही पब्लिक जो है, उसको ओन करेगी, एक सब, एक सब, अगर आप सारी चीज़े पब्लिक के हाथ में दे देंगे, तो ऐसा नहीं लग रहा काफी अंबिविटी हो जाएगी, यह बेसिकली आप क्या डेमोक्राटिक प्लाटफॉर्म बना रहे हैं, क्या है, देखो, म अगर लोगों को पसंद नहीं आया, थान आप दो गो, आप प्रीमुश रहे प्रीमुश प्याइफ टो इस, हम लोग ने इतना इतना ताइम है, आप अनी सैलरी, ठीक है, आप नवर तक नहीं हैं, तो आप सॉल स्टाइम आप मेरी जॉब थी, इस अपी जो मेरी जॉब थी to make sure it's a success आपने कहा कि आप सालेरी नी ले रहे हो आपने कहा कि आप इधर से एक पैसा नी ले रहे हो सर तो एक बात बताईए टेक्निकली शुड़ाई से कि आप अल्रड़ी फिनांचिली फ्री है I think जब आप इत्ती बड़ी कंपनी चला रहे है आप इधर ना सालेरी ले ना कुछ कर रहे है मेरे इतर दो इंपॉर्टन ग्वेशन से पहला कि आप कैसे सस्टेन करेंगे कमाना तो जरूरी है इसका मतलब आप फिनांचिली फ्री है या क्या कह सकते इस चीच को कैसे कह सकते I think we can say I have been lucky with the the status I was given by the society कुछ decision मैंने लिए right you know you have to be lucky you have to be right place at the right time जो decision भी ठीक हुए मेरे तो I came to a stage where financially I don't have to rely on quickly अगर आप बताए आपने जो बोला financially आप रिलाई नहीं करना चाहते हो तीन major चीजे कोई भी इंसान general इंसान के साब से बूच रहा हूँ आप जो यह कर रहे हो वो आप तभी कर पा रहे हो जब आप एक stage पर पहुँँए हो जहां मैं सिर्फ पैसे के लिए नहीं कर रहा हूँ correct? बिल्कुल अगर आप पैसे के लिए कर रहा हूँ आपको सारे shares चाहिए रहते आप क्यों देते है पबलिक को मैं कुछ दूसरा business कर लूँगा तो आपने ऐसी तीन चीजे किसी भी एक successful businessman entrepreneur इंसान को क्या वो तीन चीजे करनी चाहिए किस तरह के decision लेने चाहिए जिससे कि वो financially free हो सकता है any three habits I would say जो इसने आपको financially free बनाया है number one is invest in yourself ठीक है हम लोग कहते है ना कि पैसा डालो किसी bank account में यह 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 दालो लेकिन कहीं पर दालो के 10-15-20% interest मिलेगा when you invest in yourself you get 100x in my view ठीक है बालाओ मैंने जब CA करी थी I got you know I spent money on it I didn't just start studying I hired the most expensive people to teach me I invested money in myself ठीक है and then the returns are bigger ठीक है number two invest invest मैं और मैंने और लोगों के भी लोग ही बोला है मैंने investing is consumption not consuming today consuming tomorrow like ultimately economically investing यह नहीं है कि तुमने पैसा लगा दिया investing है तुम्हारे पास पैसा तो है can you can you choose not to buy the Mercedes and iPhone actually buy shares right that's the decision a normal person has to make which people don't ठीक है invest invest money invest in yourself and invest for your future ठीक है consume in the future and the third I think I think for me I was lucky with by buying the right stocks and I can give you my you know what I did to and I don't tell everybody because end of the day everybody make their own decisions for their own risk profile you know what you want to do you know what you want to do you know what you want to do I have said it to other people as well I have consistently in my life what happens in the UK that you can invest tax-free up to 60 lakh rupees a year 60,000 pound a year 60,000 pound which is around 60 lakhs and I have about 10-12 years every year literally right every year I was making sure I was filling up my bracket which was 60 lakhs and I invested consistently on few stocks like Apple Google Facebook you know Meta which are high risk stocks and I balance them with some low risk stocks national grade which as a technical person I would say high beta low beta stocks sir we understand our people high beta low beta but yeah everybody who finance so I got my majority shares high beta and 30% in low beta got it and I and I did that but I did that consistently regularly over a decade right 10 years I didn't have any year like that when I have an allowance where you can invest tax-free okay okay that government will never take tax if you have 10 to get 10 to get 10 will not take tax in our UK what happens is that if you have $20,000 is like that that share will never take 100 to get 10 will never take tax short term long term it's basically tax free okay so I will tell that allowance I will tell all of my UK followers people who are watching this you should always fill up that's helped me government is doing this I don't know if India is like that or not government is not doing but there are certain other ways so basically I have consistently done this over a decade and the shares I was very lucky as well because Apple I lost money in BlackBerry you know some of them but generally I said other as well Apple's share is 1000% up 1000% up and it's not me anybody who's invested in Apple will know the same thing they will experience it's the same thing so Apple Meta which is doing very well I had for IPO I had for IPO you hold it from IPO so I have been very lucky okay but I must say you have to be in it to win it right if you don't put it then you will be lucky right so you have to be buying it regularly to get the luck correct so you are sitting outside so I was in at the right time in different stocks and I got lucky and now is the time for me to sort of do things of my passion and you know this is a passion project so basically invest so you have to and invest in knowledge and invest in all things and you have to invest in stocks and you have to consistently and you have to hold in a year so that you have to make a proper mix high beta and low beta which you can make a good return that worked for me I don't know but I will do it but you have to work for you which you have to work for your passion sir just because we have to talk about this money is India from a different perspective and you have to when you have to earn a lot of it is evil in general perception so UK thought process just West we have to talk about the West in the West which you have to earn a lot of is that the same in West because you have to go in the UK if I am not wrong correct yeah I have been you have to go in the about 30 30 countries go in the good so we have to Nepal but anyways if I am talking about is the same in the West and the East in India the same is the same or something different look wherever my experience people accept that money comes from hard work right okay here is an important thing I can see why what is something very different in India and West and it's going to touch you something different issue what is in India Mukesh Ambani for example right there are people like Mukesh Ambani right there are loads of people like that right they are rich I have a lot of respect for Mukesh Ambani by the way sir disclaimer sorry I have a huge respect but he is rich because he was born in the rich house right right 10,000 crore already exactly and what is our research says that if you have 4 5 crore then easily you can get to 10 crore if you have 2,000,000 then 1 crore is big right right absolutely so what is in India the wealth they pass through the rich are getting richer in our UK where I live there is inheritance tax is really powerful sir this inheritance tax is not going to be tax I don't favor inheritance tax because I know it becomes a political issue sir make it now it's awesome but what do inheritance tax is the people are super rich like I don't consider myself but if you have thousands crore have that you get from society I got lucky because of society so you also have an obligation to give something back to society you can't give the whole thousand crore to your children who then basically come and they are kings a day one you can't give your children all the money you can't give your children 3,300,000 then you have a tax 40% one second I mean if you have a person earn a lot of money earn a lot of money then you have a lot of money only 3,300,000 you can give your children only that you can give your children how much tax 40% 40% now you can see Bill Gates he's putting his money on his charity why is he doing it that's a wrong question no sir I genuinely believe he has the right intention to do charity but he will not do it government will take it anyway sir he's doing it there are ways around it who are rich people who are looking at it how do they do it you know there are ways it's interesting it's very big let's go back to the topic sir no sir you have completed it then we will go okay firstly I am a political sir I have no political views I am just giving my personal views as an economist this word someone is just saying sir so you asked the question that you have a lot of money if you have a lot of money then you have a wrong view you have a wrong view you have a wrong view so my experience is not like that in fact most of the rich most of the people who have supported me in life are the super rich okay super rich people who have mentored me on stage otherwise I would definitely not be where I am today 100% okay so I reached out to them to help me and they said okay yes and they took me to the next stage and they were all super rich people like you know multi multi millionaires so you are saying that outside and outside there is a difference in the mindset that you have to make money that you also make money correct that's been in my experience I don't say I can't I can't I can't I can't in my experience all have supported me who were rich people who were rich people they had if I didn't have a C.A.B. I said if I had a C.A.B. I had a C.A.B. a very rich person who told me he was like a director who told me if you have come on in life then do it I didn't do it I didn't do it I would not do it guidance and he supported me gave me the confidence I was so nervous I was so nervous I was so nervous I was so nervous and I was so nervous about it but he basically took me to a room and he said look he basically said don't talk to the people who say it's tough it's not tough you will do it easy but 100% go for it he pushed me so he pushed you in our country it's about 25-26 years maximum C.A.B. and 28-28 content creator but you said you said you have one way Instagram correct? one way right? now in the situation a few months ago there was a scene when Instagram closed on one day once again in the sense India was not going to be for a couple of hours and all people were in panic and all of them were in panic and coincidentally उसी दिन किसी की शादी भी हो रहे थे यहाँ पर में नाम नहीं लोगा भई तो उसी समय पर हुआ था और उसी समय पर मेरे दिमाग में भी थॉट आया था कि हम लोग इतने heavily dependent हो गए एक platform पे कि हमारे पास alternative नहीं है आज जिसे मैं बात करता हूँ आप भी इस चीज़ से agree करेंगे कि हम Instagram, Facebook चलो थोड़ा बहुत और Twitter इसके अलावा एक social media platform नहीं है अब मुझे एक simple सी चीज़ बढ़ाई है मेरा दिल पर मतल दीजेगा लेकिन मेरे को ऐसा लगता है ना कि अल्रेडी market में काफी सारे firms ने इस तरह की social media बनाने की कोशिश करी है आप लोग ऐसा क्या करने वाले हो जो आप एक तरफ ambitious project लेके चल रहे हो Instagram को टक कर देना आपको बदा ही हासान नहीं है तो ऐसा आप अलग क्या कर रहे है एक तो मैंने आपने कुछ उसको थोड़ा डीटेल में पहले समझा दीजिए फिर मैं follow up करता हूँ ये shares वाला क्या scene मतब क्या shares आप public को दे दे रहे हैं या क्या scene में है मेरे को ये चीछ समझ में नहीं इसको डीटेल में आप समझाए so बिलकुल public को दे रहे है I think इससे पहले कि मैं समझाऊं क्यों क्या कर रहे है I think it's important I explain कि क्यों कर रहे है उससे पहले भी आप क्यों कर रहे हैं बताईए मैं एकी साथ इस question को में डाल देता हूँ ताकि आप एक साथ flow में उसका answer दीजे क्यों कर रहे हैं और एक इसमें add कर देजे आप Instagram और इन सारे players से अलग कैसे होंगे ये मेरे लिए important है क्योंकि मैं किसी platform पर क्यों जाओंगा simple सी बात है मैं नहीं जाओंगा क्यों जाओं, shares का क्या concept है और क्यों कर रहे है ये तीनों का आप जवाब देती है तो I think ये कहानी शुरू होती है पहले actually मेरी खुद की कहानी से मैं जॉब करता था मैं CA हूँ और मेरी जो जॉब थी वो थी company के shares की valuation को increase करना ठीक है अब operator थे? नहीं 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 जैसे मैं एक बड़ी company के लिए काम करता था जो JP Morgan और UBS में jointly on QVT ठीक है और मेरा जॉब था company के directors के साथ में काम करना की company के share की क्या value है और आगे जाके कैसे बढ़ाई जा सकती है तो मैंने अपना career इनी चीजों में बिताया है ठीक है और मेरा passion है इसमें है और passion के वाई से मैं investment बड़ी की है मैंने इसारी लाइफ में मैंने Facebook के shares कब से खरीदे हुए थे और मैं investor reading पड़ता था briefing को regularly है ना तो एक चीज जो हमें stand out हुई शुरू से और एक खाली मैंने यूँ मैं जैसे और भी Indian है वहाँ पे जो जो analyst थे मेरी तरह कि जो Instagram की share की value है वो actually public से है अगर आप देखो अगर एक दिन के लिए आप सब लोग content create करना बंद कर दो Instagram पे तो stock crash होगा stock crash होगा रइट तो जैसे हम कहते है ना और कोई company और Tata Industries हो उनके इतने plant industry सब कुछ होती है हम लोग जब share की valuation करते हैं प्लाँ सब कुछ assets है Instagram को asset तुम हो Instagram के assets creators है और users है लेकिन उन creators users के जो value है वो सब share shares में है क्योंकि share सी capture कर रहे है value अब वो shares किसके पास है वो सिरफ New York और US में कुछ share order बैठे है बड़े बड़े लोगे which nobody talks about ठीक है अब हम लोग यह देख रहे थे जम investor briefing पड़ते थे हमारे इतने daily user होगे इतने daily user होगे है और एक चीज़ जो फैसा stand out होती थी कि सारे इंडिया से आ रहे है Instagram की जो biggest market है वो इंडिया है ठीक है और fastest growing market इंडिया है और हम लोग जो मैंने का ना इंडियन लोग जो भाराइज है लेकिन इंडियन को का मिल रहा है नफिंग है ना ओल जो वैल्यू और लोग आई जा रहे हैं अपना टाइम दिये जा रहे हैं और वो सारी value shares की capture हो रहे है वो it's sold only by some people in the US Okay तो इस यह नहीं जी है हम लोग कई साल से बात कहते हैं कैसे किया जाए कि इसको reverse किया जाए क्योंकि Indians are adding value हाला कि it applies to many countries अब हमने बादमे बात की Brazilians, Indonesians, there are all big countries which are on Instagram अब साल सब मेजर India है Major India है और हम लोग Indians थे जो थे तो हम लोग को यह था यह क्या किया जाए तो अब हम सब की अच्छी अच्छी jobs थी तो अब हम सब की अच्छी jobs थी मैं अब ही बीड़ च्छी जाब थी मैं C.A. ता कई सालों से ऐसे ही जो मेरे friend Co-Founder है हाँ हाँ मैं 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 अपनी Majority of life आप लिए लिए तो हमारी इतनी busy life थी हमें लगता था कुछ गलत तो हो रहा है But who can solve it Right? हम तो मैं तो CA हूँ मैं तो यह मेरा काम नहीं है कंपनी मिनाना Right? But we were thinking Somebody should do something लेकिन जैसे जैसे time होता गया It's getting worse पाइदा उठा रहे है और मतब ठीक है बिल्कुल हम हमारे बंदों को क्यों नहीं हमारे इंडियंस को क्यों Was that the thought process? अरे हमारे फ्रेंड्स में तो कहते थे I should be saying this No, no, you should say In England में देखेंगे लोग They won't understand So इसले इसले मैं बोल रहा है We came to the country Said we are good for you But they were not good for the country बल्कुल तो जो Instagram है हम Instagram के एंगेज नहीं है हम सरभे कह रहे हैं कि जो value ये एक trillion dollar की value है आज Instagram की valuation की It's five times the size of Reliance Group Reliance Group है 20 lakh crore Instagram की value है आज की rate में 1 crore crore ठीक है? 1 crore crore और biggest market is India ठीक है? And nobody in India gets a penny सब वो लोग कमा रहे हैं हमारे नाम पर और कुछ लोग और वो yachts क्रीद रहे है aeroplanes क्रीद रहे है And Kali मैं यह नहीं कह रहा है India, you know Africa is on it and Brazilians are on it But सारे shares किसके पास है? Rich लोगों के पास ठीक है? और और जो तो हम लोग सोचे थे क्या किया जाए ठीक है? मैं तो I had a very good job और कई साले चलता रहा ठीक है? फिर मैं एक टाइम पर जब मैं financially stage पर आ गया मैंने का Let's do something Let's do something silly ठीक है? आइडिया उसना में यह था कि company बनाके यह cryptocurrencies होती है हमने शुरू था company में आके I will never show my face और shares डाल लके कहीं दे देंगे कि public में बढ़ गए है और सब लोग ना company start हो गई है और and all the people are on it and they own the social network यह हमारा शुरू में आडिया था decentralized social network हाँ लेकिन हमें यह जल्दी से समय में आ गया हमने जादा बना के छोड़ देंगे it was like a fun project लेकिन ना जो जो हमें मुच्किले आई शुरू में you know come जब engineers you know you have a team you have to lead them and somebody when you come to investors they say somebody should be leading this ऐसे तुम नहीं खड़ी कर सकते so at some point I decided I will have to come and face it and really come out so तो यह हमारी सुरी पुराणिस रड़ी यहां से chat wise का existence आया यह planning आया बिल्कुल यह क्यों का answer हो गया यह तो क्यों का answer हो गया मेरे दिमाग में अभी भी यह shares वाला पहले आप समझाईए shares वाला concept कैसा है मेरे को थोड़ा detail में समझाईए because मैं आप लोगों बदा दू कि हमारे maximum viewers को shares क्या होता है सब finance वाले है सब परम ज्यानी भी है तो यहां पर बहुत लोगों के दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि आपने एक problem तो समझ लिए कि भारत में भारत से काफी business ले जा रहा है बढ़ हमको कुछ नहीं मिल रहा मैं जैसे एक simple था बताता हूँ आज के time पे भी ना Indian economy में जो creator है मैं एक problem भी बता देता हूँ Instagram पे creator जो बहुत समय से आ रहा है content create कर रहा है create कर रहा है Instagram उसको पैसा नहीं देती है I being a creator जिन लोग के दिमाग में सवाल होता है Instagram real के पैसे देती है at the end creator एक time पे wait करता है कि मेरे 50,000 subscribers हो जाए followers हो जाए या 1 lakh हो जाए जिसके बाद brands मुझे पैसा दे ना उसमें भी ifs and buts बहुत है कि आपको सही लोग मिल जाए agency मिल जाए सही brand deals मिल जाए तो बहुत ifs and buts है तो मेरा आपसे यह सवाल है पहला क्या आप Instagram से इधर different है और इसी के साथ आप जो पुराने questions है उसको link करके अगर आप answer के shares वाला तो सच बताओ तो मुझे समझने में बहुत curiosity है तो पहले तो Instagram की बात मैं छोटी सी करूँगा 30 seconds की I think Instagram should be sharing the money क्योंकि जो लोग create कर रहे है value वो deserve करते हैं लेकिन Instagram क्यों नहीं देता there is no competitor राइट हमें competition में काफी किया है when you don't have a competitor you don't have to do these things they are a pure monopoly and they behave like a monopoly अब जो verification का होता है they're charging you right हम verification free करते हैं मैं बताता हूं हमें verification करने में आज की डेट में इंडिया से कराते हैं 20 रुपे लगते हैं किसी बी you know when you apply for verification we give you blue tick it cost us 20 rupees जो हम UK में पहले करते थे it was costing us like 60 pence less 8 रुपे और कितना वो charge करते हैं UK में they charge you like 9 pound a month right it's a monopolistic behavior क्योंकि उनको पता है no competitor ही नहीं no competitor ही नहीं तो that's one thing about you know I have strong feeling Instagram should share पर हो सकता है अगर chat was successful होता है then they will realize you know there is a competitor but now the question about shares shares और इसको थोड़ा detail में समझाए और मैं इससे आपसे सवाल भी पूछते रहूँगा because यह बहुत नया concept है India में मैंने कभी नहीं देखा कि को social media platform पे मैं अगर अपना account बनाऊ और मैं उसका share hold कर सबको correct अच्छा मुझे पैसा देना पड़ेगा नहीं कुछ पैसे आप बलाईए इस सीच के बलाईए नहीं इंडिया में नहीं यह दुनिया में कभी भी नहीं हुआ और किसी भी industry में नहीं हुआ यह मैं इसलिए कह सकता हूँ confidence से क्योंकि हमने legal help ली हमारे बड़ी problems हुई शुरू-शुरू में हमारा जो project is called FAOK first of its kind F-O-I-K तो UK में इसकी term है first of its kind means it's never been done before तो जब हमने lawyers को बात की तुम lawyers को पता होगा lawyers को पहले president दिखते हैं कि यह काम ऐसा हुआ था तो ऐसा होना चाहिए जब हमने lawyers को बात की तो यह करना चाहिए यह तो IPO हो गया यह तो IPO हो गया your public को तुम share दे रहे हो तो उसमें legal aspects अलगाएंगे सब कुछ आयते हैं you have to follow यह सित्वाने आप मेंका सेभी है UK में हमारे UK में अपना FSA है लेकिन जो सारे के सारे उनके rules होते हैं वो rules करते हैं उन पे 2-3 fundamental चीज़े होनी चाहिए एक तो तुम share दे रहे हो जो हमारे पर apply करता है एक तुम public को दे रहे हो जो हमारे पर apply करता है तीसरा fundamental you are asking them to pay money because you are raising money to stock market जो हम नहीं कर रहे ठीक है तो अगर आप US में भी जाओना यह 4-3-4 fundamental blocks हैं जहां पर rule apply करते हैं तो हमें lawyers ने बताया कि you एक time तो ऐसा आगए था हमें लगा था project बंद हो जाएगा क्योंकि जब यह rules का हमने सोचा न उनने के तो सोचा ही नहीं हमने तो फिर हमें lawyers को दिया उनने का नहीं नहीं तुमारे पर नहीं apply करता है क्योंकि तुम पैसा तो raise ही नहीं कर रहे तो एक second before you continue बन्दब आप कह रहे हैं कि आपकी platform पे एक बंदा आएगा जो content बनाएगा उसको share मिलेगा बट वो share के लिए pay नहीं कर रहा Yes Go ahead Go ahead Go ahead जैसे मैंने बोला ना कि Instagram पे I believe, genuinely believe Instagram should give their shares to creators अगर आपके millions of followers है You are the real asset Absolutely You are working hard for Instagram Actually, you are working hard for Instagram shareholders तुम सुभे सले के content नाते हो लोग रहे होते हैं They are selling adverts on your content Right? They are making all the money Who's getting the money? Them What are you getting? Nothing I think And what are users? कुछ मिल रहा है वो सारा दिन टाइम लगा रहे हैं Right? But you are the one creating money So, we fundamentally believe that's what should happen To हमने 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 शुरू में सोच रहे थे हैं कि थोड़ा बट पैसा लोगों से हम लें क्योंकि हमें वेरिविकेशन में पैसा लगता है Right? जो हमें Share देने की एक fundamental requirement है कि There should be a KYC ठीक है Know your customer यह company's house का rule है ठीक है तो यह तो follow कर नहीं है यह तो करना ही करना है Legal requirement है तो हमको यह तो करना ही था हमने क्या किया यह efficiency करी हमने का एक बार KYC करेंगे हम तुमारे verification भी कर लेंगे जो लोगों को tick करते हैं और हम KYC भी हो जाएगी तो हमने यह काम कर दिया लेकिन उसकी cost ही तो हमने सोचा कि हम 20-30 रुपया चार्ज कर लें वो cost pass through कर दें क्योंकि हमारी company It started as a fund project We were not here to make money ठीक है लेकिन हमें lawyers ने कहा कि तुम 20 रुपया भी चार्ज करोगे तो SEBI and these guys can catch you तुम पैसे ले रहो तो हमने क्या decide किया At the point of contact there is no money You get your shares for free तो हमने executive decision लिया बैठके चलो छोड़ो जो पैसा लगाना है हम अपनी जेब से बरेंगे लेकिन हम लोगों से नहीं लेंगे Because we don't want to get into entanglement of SEBI or anything We want to give the shares We give it for free People have ownership हम अब होगा क्या जब आगे जाके हमारा IPO होगा IPO में लोग लगाते है ना पैसा IPO लेने के लिए जो यह लोग होंगे इनको लगाने की जुद बढ़एगी हो कि उनके पास पहले से हमारे share होंगे They will have pre-allotted shares in the company before the IPO पर एक मेरे इस पे सवाल है कि आपने बूला आप shares दोगे पबलिक को अब भारत की जनसंकिया 140 करोड की है हम सब को share दे पाएंगे So this is a great question ठीक है Facebook के कितने share हैं पता आपको आज की 2.5 billion shares ठीक है 1.5 billion तो 1.5 billion को क्रोड़ों में कितना हुआ अम 1.5 billion कि Facebook के ओपर जो entire population है जितने usage हैं About 3 billion हर आजमी के लिए एक share है Facebook के पास लेकिन वो सारे share सिरफ Concentrated हैं कुछ लोगों के हाथ में अगर वो देना चाहें तो हरे के लिए एक share है ठीक है और एक share कितने का है 500 dollar का आज की rate में ठीक है We are able to give shares to loads of people तो हमने हमारे share company के अभी 25 billion shares है Which is 10 times more than Facebook ठीक है तो एक तरह से मार पास 10 share है हर आजमी के लिए जो हमारे platform पे आ सकता है 10 share है हर आजमी के लिए जो हमारे platform पे आ सकता है लेकिन वो होगा नहीं हाँ मैं वही सोच था सारे share बाट देंगे तो कैसे चलेगा कुछ इसमें आपने restriction time limit कुछ तो रखा होगा इस तरह से बिल्कुल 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 तो what is that थोड़ा सा explain अगर आप कर देए तो हमारे ना company के stages है पहली stage होगी अब जो अब start हो रही है वो होगी build community literally अभी मारा app इतना अच्छा नहीं है Instagram जैसा but we are 70-80% there धीरे-धीरे करके तो पहले हम 10,000,000 users को बिला रहे हैं जिनको हरे एक को share मिलेंगे ठीक है पहले 10,000,000 users जो इस पे करेंगे ठीक है मैं अगर को एक link बोल दो आप उस पे एक invitation link बना दीजेगा absolutely एक चाट करके आप एक link बना दीजे जिसका मैं description में भी और comment में एक link दे दूँगा तो यह first 10,000,000 लोगों के लिए लेकिन 10,000,000 लोगों के लिए ही है उसके बाद में हम लोग यह बंद कर देंगे तो हमारे चैनल पर पहली बार आया है तो फिर यह मेरे को भी नहीं बदा था यह वाला angle तो this could be the first opportunity तो यह मैं लोगों को clear कर दूँ यह 10,000,000 लोग जो पहले से ही और मेरे को pretty sure है कि बहुत जल्दी भर जाते क्योंकि हमारे चैनल के जल्दी जल्दी वो लोग क्योंकि वो क्या होता वाटस वाटस पर forward कर देते तो मैं पहले ही बदा दू कि भहिया आप लोगों के पास advantage है तो यह वीडियो को आप चाहिए तो अभी pause करके पहले फटा-फट यह चीज कर सकते हो ठीक है तो यह 10 लाग shareholder बन सकते है हां correct हां इसमें क्या-क्या इनको करना पड़ेगा वो बता दे KYC आपने एक बोला compulsory रहता है KYC में अपना नाम यह आदा पता वो सारी चीज़े दे दी हां KYC requirement है लेकिन हमने नहीं रखी हुई शुरू में हमने सिर्फ क्या किया है कि जो जो लोग हमारे app पे आएंगे उनकी user ID होगी और user ID पे हमने fix कर दी है shares तो हमने तो ऐसे कर दी है तुम तुमारा phone number ले लिया है तुमने अपना register करो phone number और तुमारे OTP से ही आजाएंगे तुमारे इतने share reserve कर रखे हैं और वो permanently हो गए है क्योंकि वो हमारे back end system में डल गए है तो यह इसलिए कर रहे हैं ताकि लोगों को एकदम से KYC के वैसे ना करना पड़े एक बार तुम आगे मारे platform पे और तुमारे को हमारे बटन है claim और तुमारे नाम के सामने आयता है कि तुमारे इतने हो गए अच्छा में एक सवाल है धर माइंड मत कीजेगा नहीं बिल्कुल दोजार रठरा में क्या हुआ था एक केस आया था Cambridge Analytica करके आपने सुना होगा Facebook का ठीक है और इससे पहले भी if I'm not wrong 2012 में 2009 में काफी allegations लगें Facebook पर data breach का कि ये लोग data ले लेते हैं बेज देते हैं किसी को ये कल लेते हैं data की security नहीं है actually मैं ऐसा कुछ था 2012 में इन लोगोंने करीब कुछ साड़े तीन सो नी साथ करोड लोगों का data कुछ कर दिया था तरुदर और Cambridge Anality का तो बहुत बड़ा चला था तो पहला एक जो मुझे खुद एक डर रहेगा आपके platform पर आने का कि मैं ये KYC करूंगा और मेरा data अगर compromise हो गया क्योंकि ये होता है आज कल आप तो इस पे आप क्या कहना चाहेंगे ठीक पहले तो Cambridge जानेटर मैं Cambridge में रहता हूं शहर में दिवाग में थी, right? Who will trust us, right? He's a CA, he's a Chartered Accountant, what does he know about security? So first, my co-founder is, he is one of the, when he is a picture of three idiots, do you know Rancho? He's the Rancho in my eyes. He's the guy who went to the best engineering colleges, he's passionate about engineering, he was here in India, then he went to Korea, he worked in top companies, then he went to US, Yes, he worked in Microsoft, top companies, he's a geek, okay? And he's in this for passion, we are not in this for money. We are all in this for passion, we are all in this for passion, we are all in this for passion, so we are all in this for passion, we are all in this for passion. So the security that we have actually made a Russian man, he is a hacker. Sir, like you said on camera, Russian names, but what do you say? He is a hacker, but he is a hacker, right? Russian hackers, we are all in this for hacking, but you don't have to say it. So my point being, we are taking security very seriously. One thing that is very important that we have told you, what we have done is that our entire data is in Amazon service. Amazon service is in Amazon service. So in the old days or past 5 or 15 years ago, the company manages itself to manage itself. Then you are open to hackers, that if they are using my server, we don't have the expertise, but we are almost borrowing the expertise of AWS. Which itself is the biggest one. Biggest one in the world. So what we have done is that AWS is the most expensive packages. तो आपका जो data आता है, वो सीधा AWS में जाता है, हमने कुछ नहीं रखा हुआ तो आपने सबसे secure channel उधर ले लिए है, और उसके ओपर भी हमने रखे हुए है people who were professional hackers, जो यही काम करते थे, to hack the system, to scan the hackers तो हम उनको pay करते हैं, वो अच्छा काम करने के लिए पे कर रहे हैं exactly, exactly, because they know how hackers think और, मतलब हमने, देखो, कोई भी, कोई भी company आज की डेट में तुम्हें guarantee नहीं दे सकती कि नहीं होगा, right, even Facebook got hacked, right, लेकिन हम, we are extra conscious और हम, इसलिए हमें इतना काफी time delay भी हुआ है, क्योंकि we wanted to make sure data security आपने पुरा काम तरा, तो चले वापस back to वो आते हैं, बंदा आया, बंदे ने description में गया, उसने एके chat यूज किया, उसने अपना account KYC किया, what would be the next step, अब क्या करना है उस बंदे को देखो, 30 दिन की streak gives you 30 shares, streak एक सगे, थोड़ा धीरे देरे चलेंगे, तो आपने कहा 30 दिन की streak, हम ट्रेडर्स और इंवेस्टर में, streak वो होता है, कि आप रोज, कितने दिन तक profitable रहे, कितने दिन तक नुकसान में रहे, उसकों streak कहते हैं, कि 20 देज तक हम back to back profitable रहे, यहां पर, if I'm getting it right, streak मतलब consistently, consistently वो कितना active रहे, is it something? बिल्कुल, तो इसमें दो चीजे हैं, एक तो कितना consistently तुम यूज कर रहे हैं अपको, तुम अगर 30 दिन हर रोज दिन में एक बार आरे हो, तो तो तुमारी streak मन जाती है, जैसे कि तुमने कल गए, कल गए थे तुमारे याप पर, आज तुम आए हो, तो हमारे आते ही invitation कहेगा, thank you for coming today, today is your second day of the streak, and third day, this is the third day of the streak, and मैं तुम्हें भी बताना चाहता हूं कि क्यों कर रहे हैं, I think it's important, we we are open and honest with the public, हम लोग वो नहीं चाहते है कि आप लोगो को अटिक्ट कर दे, right, we didn't start here to make money, although company will make money, which will be shared with everyone, okay, okay, streak इसलिए important है, हमारा जो मेरा जो मेन मोटिव है, वो है इन शेर्स की वैल्यू बढ़ाना, ठीक है, I want everybody to benefit from these shares, ठीक है, जो stock market है, जो new york stock exchange है, any stock market, वो जो company के shares को value करती है, वो ये value नहीं करती कि तुम actually पैसा कितना बना रहे हो, and I'll comment to that, they value how many daily active users you have, now, कितने daily active users है, ये मैं बताता हूं क्यों, मैं एक example देता हूं, आप लोगों सुना होगा जब WhatsApp की, WhatsApp बिका था, right, WhatsApp बिका था, करीब 16 billion dollars का, बहुत महंगा बिका था, बहुत बावाल के लोग, ठीक है, ठीक है, और उसके, you know, hundreds of million users थे, and it had never made a penny, absolutely, और लोग कह रहे था कि Mark Zuckerberg बेवकूफ है, क्यों ले रहा है, ये, one thing I learned from my professional life is, in social media space, a company does not need to make money for its shares to be valued highly, ठीक है, एक social media space पे, जरूरी निए कि वो ज़्यादा पैसा कमाए, हाँ, sorry, valuation, नहीं नहीं, आँ, बोले, बोले, मैंने challenge दिया था आपने, आपको, तो आप ये कह रहे हैं, कि social media company के लिए जरूरी निए कि वो ज़्यादा पैसा बनाए, बट users, कितने है, active users, active users, ठीक है, और इसी लिए, अगर आप Instagram पे जाओ, किसी भी पे टिक्टों पे दे, है, जब जितने जादा लोग इस पे scrolling करते रहते हैं, और content बनाते रहते हैं, absolutely, चाहे तो content बना रहे हैं, और चाहे consume कर रहे हैं, correct, दोनों लोग, जो scroll कर रहे हैं, और तुम post कर रहे हैं, they are adding value to the share price, ठीक है, तो हम, क्योंकि हम share पोनी नहीं करते हैं, हम सब को देने वाले हैं, we want you to know, कि आप लोगों के shares की value तब बढ़ेगी, when you are using this app, तो अगर आपको आदा गंटा लगाना है, instead of Instagram, you use here, it will benefit you and your friends, because you collectively own the company, okay, थोड़ा दो मिनिट लगेगा, इसको digest करने के लिए, लेकिन आप इसमें मेरा एक और सवाल है, आप कह रहे हो, इतना clear हो गया, किवाईस ही किया, यहाँ पर, तो यह जो streak आपने बोली है, तो यह सरफ creator को यहाँ पर मिलेगा, या even consumers के लिए भी एक streak रहेगी, जो login कर रहा है, हर बंदे के लिए, शुरू में तो हम expect कर रहे हैं, सिर्फ consumers आएंगे, ठीक है, पहले जो 10,00,000 user हैं हमारे, हमें लग रहा है वो सब consumer होंगे, और हम तो उनको यह कह रहे हैं, हम तो यह कही लिए रहे कि, you come here कि हमारा app बहुत बढ़ी है, हम तो यह कह रहे हैं कि तुम इस company को उठाने के लिए आ रहे हो, इसलिए हम तुमको share दे रहे हैं हर बंदे को, आगे जाके हम कर देंगे, अभी जो तुम 10,00,000 लोग आ रहे हो, you are the real shareholders, you are the beneficiary of the company, you are almost like co-founders with us, तो condition यह कि आप 30 दिन active रहो हैं पर, अब आपने यह जो question पुछा है, कि 30 दिन active, कितना time active, हमने एक price money रखी है, एक लाख US dollars, बोटा बोटी एक करोड होता है, यह तो, करीब, हाँ, करीब, करीब एक करोड रुपे, एक करोड रुपे मिलेंगे, जो लोग active होंगे platform पे, is that what you are trying to say, एक pool money रखा है, हमने pool money रखा है, हम लोग randomly pick करेंगे, लोगों को, पर जो लोग streak में होंगे, तो जो लोग streak में होंगे, और उसका simple सा कारण, हम चाते हैं कि, पहले 6 महिने में, लोग streak करें, उसका benefit हमें पता क्या है, हमें benefit है कि, अगर तुम लोग streak करेंगे हो, हम लोगों को, हमारे developers को, छीज मिल रही है, हम उसको improve कर रहे है, हमारा challenge यह है, 6 महिने में, हमारा app should be better than Instagram, मैं publicly लिए रहा हूँ, that's our internal challenge, हमने team को सब का यह है, 6 महिने में, we want to be as good or better than Instagram, और उसके लिए हमें help चाहिए, लोगों की, ठीक है, और इसलिए हम इन लोगों सब को share दे रहे हैं, और इनको यह price बनी दे रहे हैं, तुम लोग help करो हमें, और हम आपके shares की value बढ़ाएंगे, तो जो बंदे यहां पस streak बनाएंगे, तो यह जो आपके पस 1 करोड का pool है, fund है, इधर सही वो लोग select होंगे, और उनको अब तो यह क्या कुछ virtual money है, या कैसा क्या रहे हैं? नहीं, नहीं, रियल cash money, I can show you, इने, एडिटर भाई, यह screen पर दिखाना है, जो sir, मेरे को दिखा रहे हैं, अच्छा, sir, अगर आपको दिखना है, तो मैं, हम finance वाले हैं, तो थोड़ा देख लेंगे, तो विश्वास करेंगे? यह हमें ना, हमारी investor से बात हुई थी, कि कैसे लोग विश्वास करेंगे, कि हम लोग देंगे भी के नहीं, तो हमने ना, यह, हमने इस bank में, यह Barclays का bank है, इसमें हमने, एक लाख पाउंड हमने रख दिया, यह करीब, ने ने, यह तो स्क्रीन पर दिख जाएगा, सर इसका ID पासवर्ड आप, बता जिजए, यह, सही में एक करोड रुपए है, यहाँ पर, तो यह तो भुला सर आपने वो बना दिया, content creator के लिए, KBC टाइप भी हो गया, यह, मैं बिना आंसर दिये भी कमा सकते, तो active रहना चाहिए, अज़ा, बर मुझे एक curious thought आया, एक, जो मैं ना, सर कुछ platforms का challenge देखाया है, मतलब, sorry, again I am asking, क्योंकि मैं, मैं इस चीज़ पर अपना दिमांग लगाने की कोश्च कर रहा हूँ, Instagram, Facebook, यह सारी चीज़े आई, तो यह ना, लोगों को engage करके रख पाई थी, correct, इनके था, मुझे, चलिए हमने shares दे दिया, हमने यह कर लिया, में दिमांग में एक बहुत ही silly question हो सकता है, बट यह question हो सकता है, audience बूचे, 30 दिन तक streak बनाई, shares भी लिये, उसके बाद inactive हो गए तो, यह चीज़ भी हो सकता है, काफी सारे, तो हम क्या किसी तरीके से कुछ एक कर रहे हैं, let's be honest, जो हमारे platform पर अभी नहीं होगे, और इसलिए हम शुरू में लोगों को, यह carrot दे रहे हैं, carrot है, तुम्हें shares दे रहे हैं, यह जादा honest होगे, बट हाँ, ठीक है, बट हाँ, shares दे रहे हैं और पैसा दे रहे हैं, लेकिन हम तुम्हें हम चाहते हैं, तो लोग समझें कि हो क्या रहा है, ताकि, we want you to partner us, क्योंकि तुम्हें आप शेरोल्डर इन अपर शेरोल्डर बन गया, जैसे मैं बदा तो, मैं स्टार्ट अप्स में भी इन्वेस्ट करता हूँ, तो मैं उन पे फिर अक्टिवली इसले, उन चीजों के उन से रिलेड़ेट पार्टिसेपेट इसले करता हूँ, एड़ेट फाइना मेर को है, विकॉस्ट अगर आप कंपनी के शेरोल्डर हो, तो तो पुब्लिक ये समझेगी, कि अगर तुम्हारे ही शेर हैं, तो वाइड वुड ये और तो ये अगर तुम्हारे ही शेर हैं, तो वाइड ये और ये शेर का वैल्यू बढ़ा हो, ताकि कल को IPO जब आएगा, तो आप अच्छा खासा इन कैश कर सकते हैं, ये जाएड एडियू है, जब आएट ये बीघर हैं, तो पर ये बिली नहीं करोगे, पर सार इसमें इसा बीड़ पर एक इस्यू हो जाती है, जो मिन एक देखा हूँ है, बहुत हो जाती है, मतलब मैंने एक देखा है, पहले काफी सारे फोरम्स रहते थे, वहाँ पर हम जब जाते थे, तो पहले काफी फ्रेश थे, उसके बाद बिलीब नहीं करोगे, मेरे नाम के फेस्बूक पे 70 ID बने हुए, उनको रोज इधर उदर से ब्लॉक करो, रिपोर्ट करो, ये करो, वो करो, इंस्टाग्राम पे भी आए दिन, हर बंदे के महने रहते हैं, कि बाई, ये क्रिप्टो खरीद लो, ये इन्वेस्मेंट स्कीम खरीद लो, ये हो रहे हैं, क्या चीज रोक रही है आपके प्लाटफॉम पे ये चीज़ में आपके प्लाटफॉम में भी हो जाएगी, फिर तो लोग छोड़ देंग क्यों हमने ऐसा किया ऐसा, हमने जब स्टार्ट किया था ये बनाना, हमने कहा था, लेस्ट थिंक ओफ, इस आइडियल सोशल मीडिया, और ये प्लाटफॉम में क्या होता है, कि अगर तुमने बनाया, मैंने आपके इसमें आईडी बना दी, तो हमारे प्लाटफॉम पे पहल अगाश्mm पे बनाना, हमने बनार से, कि बनाना दी तो ये सथिरुम परणाब्णाबंध। ID ठीक है और यह हमारा actual में destructive decision था क्योंकि as a company अगर हम allow कर देते हैं email से we get lot more users क्योंकि लोग और बनाएंगे shares लेने के लिए है ना हमें का था कि यह actual में early stage अच्छा है लेकिन हमने का नहीं नी we're gonna stick to our ethics हमने अगर आपको users बहुत बन जाते बन जाते हैं तो काफी dummy accounts to maximum हो जाते हैं लेकिन we were being we will be lying to ourselves हम लोग इसमें money मनाने के लिए नहीं थे ठीक है तो first thing second thing हमारे platform पे अगर आपको public शुरु में तुम join करोगे ना you join as a Instagram private account हमारे chat face पे everybody joins as a private account only with verification you can make public account ठीक है only with verification you can how many people of your name who will be able to verify and create मेरा number तो मेरे पास ही है और आपका नाम भी आपके पास है तो अगर कोई दूसरा बंद है जिसका same आपका नाम है he might be able to do that but he may not be want to be a spammer right so the probability of that dies so हमारे platform पे हमने शुरू से fundamentally कहता है spamming नहीं होनी चीए तो इसी लिए ये रूल लेका है हम हम लोग verify free करेंगे quick करेंगे but you can't keep creating sir इदर एक सवाल है जब इंडिया में जैसे जैसे इसके popularity बढ़ेगी न तो एक एक दिन में ना लाखो लोग आएंगे क्या आप लोगों के पास system ऐसे efficient बने कि लाखो के phone number पर approval कर रहे है तो आपका इसके लिए अलग से team है जो ये चीज करेगी या कैसा क्या सीने इसके जो most of the themes are automated अचाही ठीक है लेकिन verification जो हमने verification अभी तक हमारी automated थी ठीक है ठीक है but automated verification cost a lot of money अभी तक हमारी पास automated है लेकिन अगर हमारे पास मैं तुम्हें इंटर्न बात आरहू openly honestly this was a मेरी team भी में को मारेगी लेकिन this is something हमने सोच लिया कि अगर लाखो यूजर आयाते हैं exactly we will have to pose the automated क्योंकि वो सारा पैसा फिर मारा ओवी company ले जाएगी ठीक है जो हमारी करती है third party और अमने third party इसलिए रख्यूए क्योंकि they are the most secure company क्योंकि तुम अपना अथार कार्ण security का सबसे जादा हम आप अथार कार्ण देते हैं हमारे पास आता ही नहीं वो सिधा वही company करती है they just tell us yes or no और हम लागी कर देते हैं लेकिन अगर लाखों लोग आते हैं then we actually have a team of people who will do this then we will start to do ourself or we will go and raise some funds from investors to be able to do that लेकिन हमारे खुद के जो इन्वेस्टर्स आता है technical सवाल है मैं जस्त करेक्ट कर रहा हूँ इसका मतलब अगर मानले जो बहुत सारे लोग आ रहे obviously company grow कर रही है company grow कर रही initially जो 10 lakh लोग आपने बोला है इनको 10 lakh लोग है फिर आप जब यह सोच रहे हो कि उसके next step पर जब इन्वेस्टर से आप raise करेंगे साथ में valuation भी बढ़ेगी absolutely तो इसका मतलब जो बंदे अभी हमारे जो लिंक से जित्ते लोग जॉइन करेंगे उनका valuation भी बढ़ेगा correct? शेर्स का this is the thing we want people to understand company grow कर रही आप भी grow कर रहे सब साथ में grow कर रहे 10 lakh लोग अगर आते हैं तो हमारे pessimistic estimate से company की value करीब साथ से आठ हजार क्रोड हो जाएगी मैं बताता हूं क्यों मैं बताता हूं क्यों western markets में एक active user is valued at around 200 to 300 dollars यह मैं नहीं कह रहा you can go on facebook facebook पे आज बहां पर एक user आप कह रहे 200-300 dollar का रहता है active user को that's how markets value you ठीक है तो बहार का अगर मैं इसको यह कहूं तो करीब-करीब 800-2000 रुपय का एक user है correct? 800-1000 रुपय का एक user है एक user की value है 20,000 अपर यह चीज बड़ी openly तुम observe कर सकते हो तुम twitter की price देखलो जब उसने खरीदा था उसने जब price दिया था उसने like 200 dollars sir मैं इसना active हूं मेरे इसमें तो और 2-3-0 लग जाने थी अब ठीक है चलिए this is why you guys are the value right? you are the real value because you are we are diverting from the topic let's come to this तो तुम लोग twitter को जाके देख सकते हो कि उसकी valuation क्या थी कितने user थे you know it's about 200 dollars की जो sale हूई थी और अभी भी तुम अगर facebook के meta के share price पे जाओ और you go to investor briefing उसके 3 billion users है around don't quote me I haven't checked 3 billion users और it's about 1.2 trillion dollars इसकी value है जो last मैंने चेक के दी अभी it's around that time तो एक तरह से 400 dollars per user है okay तो market जो होती है generally 200-400 dollars per active user की valuation देती है company को और वो भी depend करता है कि कितनी speed से आ रहे है अगर खुब speed से आ जाते हैं तो valuation और बढ़ जाती है क्योंकि market जो है stock market जो है वो long term सुछती है यह बहुत interesting insight है मैं वो समझ रहा हूँ valuations कैसे निकल रहे exactly मैंने सारी उमरी यही किया valuation ही किया तो market देख रही है कि कितने user आ रहे कितनी speed से आ रहे है अगर एकदम से हमारे millions आ जाते है this could be valued at a billion dollar business billion dollar is 8,000 crores एक और चीज थी UK से related ही just because बात हो रही है is it true मेरे को बस ऐसा ही general फिर again we'll switch back क्योंकि यह interesting UK पर हम आई गए है क्या यह सही बात है मुझे एक चीज के भी समझ में नहीं आती है मतलब मेरा खुद का एक अनुमान है समझ में तो आती है लेकिन मैं आपसे जानना चाहूंगा यह हमारे देश के काफी सारे प्रसिद्द लोग है एक बोलते थे king of good times फिर उसके बाद बोलते थे king of jewelry and diamonds तो यह सब मतलब कुछ होता नहीं है यह भग जाते हैं आपके अधर London UK भग जाते हैं Sir, ऐसा क्या है अधर जो हर कोई अधर जा रहा है कुछ है अधर मतलब मतलब कहीं और भी जा सकते हैं मतलब मैं बोलूँ भाइ सुजलेंड निकल जाओ अधर तो अधर तो अधर चोड़ो कहीं और निकल जाओ I think London of all the cities I have travelled all the countries I have travelled if you ask me where I would rather live I think London and New York are the two places I would love to live London and New York वो दो जगा होंगी Because क्योंकि London and New York I see them as separate to England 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 और लंडन अग लग जगा है England और लंडन अग जगा है Clearly I mean Clearly London is England's capital I mean It is so different London It is a very cosmopolitan city Right You know आज की डेट में More than I think 50% people are from outside the UK And what happens to that Like you are here in Bombay I felt that feeling in Bombay कि लोकल्स कम हैं और बाहर के लोक जादा हैं And that creates this beautiful Immigrant-led mixture कि तुमें गुजराती खाना मिल रहा है मैं बुम्बे में थोड़ीन रुका है And you have Punjabi food, you have Marathi food You know It's a cocktail of smart people working together I don't know if it makes sense मुंबे कर भी काफी देखते हैं वो shout-out भी देंगे इधा But मैं आपको इधर बता दू आप मुंबे गया पुने आईए पुने में आप जानके हरान हो जाओगे पुने के actual demographic पे जाओगे तो पुने कर्स हम पुने वाले सब पुने कर्स बोलते हैं पुने में आपको केवल 20% है जो hardcore local पुने कर्स है The rest सब इधर से हैं In fact, वहाँ पे 7-8% established हैं जो बाहर की देशों से आके रोके हैं तो वहाँ पर कुछ areas है पुने में So imagine, it's people from everywhere हमारे लंडन में क्या है? Greek quarter, Indian quarter, Pakistani quarter You have quarters from every place You have culture mix and they all know We have to, in this city, this is our city मेरे समय से closest friend भी Pakistani रहे हैं तो मारोगे लिए मैं उन्वेस्टी में था ना तो मेरे ही हम में हमारे उन्वेस्टी में क्या हता है? कि 5 लोग है हैं रूम में सब अलग अलग countries के है तो मेरे next door आ गया from Pakistan तो पहले दो दिन तो उसे में से बात ही नहीं करी हम लोग अपना खाना ना रहे हैं तो he would just go हम बाकी सब आपस में बात करे हैं कोई स्वीज है, एक बंदा स्वीज था, एक ब्रजिलियन था जो पाकी जानी में से बात ही ना करें मैं भी ठीक है में को क्या बात करनी है पर दो चाहत दिन के बाद में हमने देखा कि हम लोग कितने सिमिलर हैं रहे हैं वो घर से रोटी लाता था और आम का अचार डाल एंड मुझे और मुझे लगा कि यार, how similar are we, right? and even though we are always like you know politically there is a problem तो और लेकिन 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 लेंडन में everybody is together, right? तो वहाँ पे जब जो इंडिन पाकिसानी है generally they are all friends apart from जब इंडिया पाकिसानी है यह मैं पूछने वाला था इस ताइम पे क्या होता है? उस ताइम हम लग लोगे था हमारे जब लुश्टी में जब मैच होता है तो बीच में लाइन लगाए है तो बीच में लाइन लगाए है देर इंडिया देर पाकिसानी है और बट इच से इस इस वाट में लंडन a beautiful culture and I think you have to give credit to the English people कि they have allowed this to happen because they are welcoming अगर आप सोचो यहां पर कोई S.E.C.T. अभी मुझे बिदा रहे हैं कि सब foreigners आ रहे हैं they all have the same rights they all are so I want to say you know you have to give credit to the UK to let London just be तो अभी जब मजाब में मलाया कोई भी आ जाते हैं everybody you know everybody is free we call it it's a free country everybody is free to be New York is similar in my view पर सर फिर मेरा सवाल है कि I hope मेरा यह सवाल है कि इंडिया में आज तक कोई इंडिया में रहे के इस तरह का medium क्यों नहीं बना पाए I think एक competitor थी जो Twitter को challenge करने आई थी कू करके नाम था उनका but lately उनके साथ भी problem होई तो आपको क्या लगता है Indian startups problem कहाँ पर कर रही है Indians भी नहीं अभी Indians को भी तुम छोड़ो अभी Instagram ने जो बनाया है Twitter का competitor Thread, fail होगा मैंने किसी को बोला हुआ था बठीक है मैं जो पतानी पर यह यह fail होगया है सभी fail होगया है Like I heard there was something in India Moj or कुछ और है and they are all failed I'll tell you the reason they are all failing because they are ignoring the user वो क्या कर रहे है दो लोगों को content खिला रहे है but they are forgetting that people are fed up with content content तो तुम्हें अगर चीए तो इंसा किसी ने user को कुछ नहीं दिया ठीक है अगर जो main user है जो मैं हूँ जा रहा हूँ मेरे को क्या मेरे को I heard they gave money to yeah mod और इस तरह के similar apps मेरे पास भी आये थे कि आप हमारे इस पे आओ तो हम आपको देंगे यूजर को कभी किसी ने दिया अगर और user जब तक नहीं आएगा तब तक कोई app successful होई नहीं सकता यूजर को पैसे भी दे रहे हैं streak वाला भी system है यूजर को दे रहे हैं हम सब कुछ यूजर को दे रहे हैं पहले क्योंकि user is the real thing उसके बाद में उसके बाद में creators आएंगे we have support for creators as well big one बट इससे chicken and egg situation पहले users आएंगे हमारे यह पे क्योंकि user को किसी ने कभी दिया ही नहीं कुछ यह पहली बाद को यह company दे रही हमने जब सोचा ना कि मैंने जब करता था calculation मैंने का Facebook के धाई billion वह है और उस ताम पे धाई billion के गरी उसर होते थे I was like everybody should get one share और अगर तुम honestly देखते हो तो 300 million users इंडिया में थे Brazil यह बड़ी बड़ी countries में everybody should own money right but there are highly concentrated billionaires owning it तो उसी से अमें लगा user को कुछ मिलना था यह तो मेरे हिसाब से again I don't know like I am not an expert I am putting this in front of कि हम तो एक medium है है ना हमने तो बना दिया ठीक है अगर users को यह चाहिए अगर public को यह चाहिए तो यह successful हो जाएगा public is smart right public will make we are being very open and honest here we are a price I am not saying to people we are saying we want you to come I am not saying that you are addicted to our app we don't want that in our app we have a timeline in the back just like Instagram and you know we have a lot of time spent on the algorithm we have hired people who work on Instagram how to build an algorithm I have been involved in this but the more I understood we have two people we have two pages one is for you which means algorithm is giving you stuff we think you will like one is unhook me where you press the button it will show you videos totally without algorithm this is not to hook you because we are owned by you but sir if people are addicted not like I have a statement I think so Congress private meeting Mark Zuckerberg gave a statement or a big person gave a statement he said that he said that whatever is good for the world that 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 is not good for the world this way he gave a statement technically he said that our work is to be addicted if we are addicted to exist as a sir that our customer we can't get a real value of the your users that are negative users who are not good for the users that is not good for the users if we are addicted to us we are going to share with our business point of view our number is not enough our number is not enough we have to make a mistake this number is not enough to start our cash profit the first part this has been told that the funds have been like the money for the money it has been so good it has been something that it is clear but लेकिन, बर्दाफेस करते हैं, एट देंट बिजनस, हम भले दूसरों को भी गुरो करा है, हमें ग्रोव तो करना है, मैं इस पर आता हूँ, ठीक है, तो जैसे ही इंस्टाग्राम है, ऐसे ही चाइना में कंपनी है, वीचाट, वीचाट, मैं जानता हूँ तो वीचाट, वीचाट पर इस पर आगे जाएं, कैसे बिजनस के लिए इंटरफ हैं, इस वेचाट पर आएंगे, मैंने यह सुना हुआ है, कि वीचाट पर कम्मिनिस पार्टी जो चाइना की थी, वो काफी सारे मेसेज़िचेज को मॉनिटर करती थी, वो आप बदाएंगे क्योंकि you are into this segment तो मैंने ऐसा सुना है कि वीचाट पे क्या होता था जो Communist Party वहाँ पर थी अगर आपने Communist Party के अगेंस्ट में कुछ बोल के लिख के भी भेजा है तो वो message deliver नहीं होते थे और एक case मैंने सुना था कि चाइना में एक बंदे का ट्रेन से जाने का टिकेट या सम्थिंग था जो वो स्टेशन पहुचा और उसका पास होगा इधिंग सो वो गैंसल हो गया था जस्ट बिकॉस उसने वीचाट पे कुछ तो बताया था कि मैं इनकी पेरेंट कंपनी को मैं एक्सपोस करूंगा कि हाव दे वास एट ट्रू आइनो थोड़ा कॉंट्रवर्शल हो जागा कर देते हम तो देखो इन रियालिटी नोबड़ी नोज़ नोबड़ी नोज़ नोबड़ी नोज़ बट आपनस इन चाइना वेचेट में मैं आवजी न चाइना पंड़ी डॉड़ टाम इन चाइना चाइना में हर चीज वीड़ब चलती है तुमारी टिकेट, तुमारी यह, तुमारी पेमेंट, तुमारी रेस्टरेट वागव उटसप वूटसप नीचलता ना अलावी नीचिया है they are not only dependent on advertising and that was our model long term we are looking to do other things that was more of our model so that China model you are trying to bring it to China but with privacy exactly I am not saying it's China's model it is China's model but I am thinking about the business model it's the business model it's the business inspired it's the business model exactly because Instagram which is so addictive and which is not the same it is because I have seen what shareholder decisions for many years I have worked with shareholders how they think I know they only think about money if there are 10 decisions that are only 8 decisions that where money is more ultimately they hold the power you keep the CEO company CEOs are like you know they are like ultimately decision makers are shareholders and shareholders are mainly finance money minded that's their job to make more money to make more money for the company okay so if it is public shareholder they will take the right decisions what is good for them because social media has come to such a situation everybody is using it absolutely it should not be that Mr. Zuckerberg and Mr. Musk are making all the decisions that is affecting everyone right it should be countries who have big decisions who have become democratically elect social media has come to this stage everybody is using it right we are all dependent on it and you've got two guys who can't change right Mark Zuckerberg is there for a long time what will happen in our company that I am the CEO right now okay but the moment people don't want me they can just vote it because they are shareholders public is the majority we have kept it that public is the majority they can change me they can sack anyone they can vote so again a lot of interesting things are happening but chat wise related a question in my mind you said you give shares to the public so if you give all the shares to the public then what will you have? that is also practically possible it is like someone has started and gave all the shares so you keep something or not what is the scene? you are the promoter or you have anything so eventually it will not but now it has been how much? now we have kept 60% for users for users for users 20% I have and I will tell you why I have I have told you that I am not doing this for money in our entrepreneurs you have been Steve jobbed means you got kicked out from your own company right? you know Steve job was part Steve job why do you say Steve job started apple company started in the garage and when successful came then they came from the CEO and they came from the company and this happens when shareholders become powerful in the board other shareholders become powerful so my mission is now I want to successful chat and that's why I have put this percentage that I want to see it through but but I have made my goal goal that every day we have 100 million users then my stake is less than 10 and then I will start to give this to people or charities that I love and people who have added most value to chat wise like someone is watching who helps us at this time and I will be giving those shares to people creators or whoever is adding value to chat wise so this that I have 20% this is my personal way that I will give people and I will do it publicly everything will be transparent so I will keep myself maybe 1% because it's my baby but I have said I am not taking money I don't take salary and this is why I have kept it that I don't want right now to stick with the mission of the company and in the comments people will tell who was the founder who was the founder it was simple but you will tell the name of the company and I will tell one thing because we are coming to the end in our podcast I will tell one thing what is your vision exactly chat wise what is your mission vision what is your company what is your vision what is your vision look the dream will come true vision our vision is that I have talked about our vision we have a global map word map where Instagram users are everywhere apart from China they are scattered and shares are only in America most of them our vision is that our users are everywhere and shares are everywhere okay so now we have 10,000,000,000 people in India and have given because India is our country India our idea we have made so many shares we have made in Africa we have made in Africa and we have made shares so that everybody has made the wrong mistake which is the wrong mistake which is the wrong mistake that we have made we have made our share then we have made our share and then we have made Brazil countries so we have made shares that the company shares are everywhere equally in the whole world wherever there are users but it's a commercially sound profit-making organization okay? commercially sound like Instagram this is not a social project that the company won't make money it's not like that I want it to be that's my vision I want it to be a very highly profit-making company but owned by people right? it's a lot of profit that people own this company because we have seen what to do already if you look on Instagram or Facebook when it was formed they did not make money for like 8 years Instagram the profits today are about $140 billion $140 billion multiply by $82 we will do okay? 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 we can create more we can create more okay? we need only daily active users okay? perfect we can do what to do daily active users my job is to make profit make it this is my job okay? you give users I will give you wealth I will give you wealth we have a dialogue you give me I will give you wealth you give me you give me daily active users I will make sure these shares of value go up so now sir you guys are doing in India after Africa you said in Africa in your agenda of course now in our app there are two languages English and Hindi English and Hindi we have started in India we have started in India we have started in India so English and Hindi launched in India and then UK US and Australia which are English speaking countries we have started in India we have started in India and we have started in India and then we are going to Africa we are working on our languages in Nigeria we are already working with us so in Africa there are many different languages but Nigeria is the biggest country we are targeting that and then we Indonesia is our because Indonesia is one of the biggest we have seen that Instagram is one of the biggest right and then you have Japan Brazil the big big countries the big users we are going to launch them there and they are going to share them ok the idea being it should be it should be everybody should own part of the company everything wow insane vision sir so this will be endless but my last question is around chat wise also plus your case sir one thing is that which formats we can play in chat you have to think like that twitter mostly text format now they have introduced but they have said that you can play or upload you can upload the first thing I am pretty sure I am sure you don't charge verification and this correct you don't charge no charge that is number one so as of now we are recording and even 10,000,000 people no charge no charge no charge second so this is that when we talk here like Instagram mostly videos mostly short videos twitter short text youtube will go long form videos will it be short videos will it be text but we will do everything but where will our attention this is a great question because when we started we started with something like Instagram but one thing you forgot that is tiktok tiktok ndia banned but in europe the whole world is hooked on tiktok sir tiktok ban on tiktokers they don't know they don't know but short form videos are our main short form videos in tiktok but in our app we will make you videos there are short videos where there are short form videos and also you can post videos and you can create your posts to your friends just like Instagram basically we are basically like Instagram like Reels short videos we are pretty I think we are close to Instagram but we are sharing to the people who are sharing whatever you do you can waste you can waste you can monetize but our strategy long term if our first step is successful then we have 10,000,000 people we have 10,000,000 every 10,000,000 people will get a special icon which is a shareholder icon and this icon will only get people because who are founders of the company we call them today 50 years you will keep this icon because you are the founding people who joined the company at the start but putting that aside our mind is that long form videos die and technically we are capable but we will voting our shareholders and we have already made a magazine that we will voting on our app there are two types of voting voting for everyone but voting for shareholders which will be the decision and there are a lot of things we are going to do that we will say what do you think because we genuinely believe people jointly make the right decisions and voting can be quickly in our app literally we can put it out, vote, people can say and we can do that so man Gagan Ji I have learned a lot of things from you today about social media about users which you have told that these people are losing our hands and we are not losing but these people are losing all social media so how are you going to change it? we have a lot of UK we have talked about before we leave last two weeks first when we have a company when we have a company the same way the challenges are coming and I am pretty sure when we have a chat-wise making a lot of hurdles there will be some hurdles and some problems so if we have to tell what kind of challenges we will face because we will be users who will be a shareholder and at some point of time they will also be a different start-up so what kind of challenges were you going to face when we have a chat-wise development they were doing all things well it's like where do you start? from your expression there is a lot more but still life is very challenging for a founder especially in this type of company when you are a competitor Instagram nobody funds you right? so I had to fund myself I had to put a lot of money myself at the start to say it's possible then our funders also came but at the beginning you have to show someone who believes he doesn't do it one second one second you mean investors also came so I am just putting my thoughts that if in this type of plan which is totally transformative I don't think I think that if existing investors or investors come here that means they are seeing something here that means correct and our investors are not small they are some of the most intelligent london based people and and you don't think that I pitched the first investor so he was so in love he actually both investors put more money than we asked for both of them so he gave x then he gave x plus y he said he said he said but I will take a bit more share and he said okay that's the time we didn't have money but we got validation so one second we talked about 60% public 20% so I guess 20% investors no there are two investors that's it looks like 20% you have a a 20% 20% 20% 20% 20% 20% 20% उनके पास मैं, लेकिन मेरे 20, मैंने सब को कहा रखा है, मैं उनको, मैं भी उसको दे दूँगा, तो मेरे भी कम नो हो जाएंगे, आगे जाकर, हमारे अपसका दील है, आप सेंग इट publicly, हमारे इंग्लेंड में एक चीज़ होती है, इंग्लेंड में हमारे एक चीज़ होती है, जो इंडिया में होती है, कि नी, जो company के share होती है, वो publicly available होती है, information होती है, publicly कि किसके पास कितने हैं, ठीक है, तो we can't hide it, मैं तो हमारे इदार ऐसा रहता है कि 1% से ज़्यादा अब जब hold करते हैं, तब उसका एक mandatory disclosure देना पड़ता है, हमारे UK में total disclosure करना पड़ता है, अचा कुते ना भी hold कर आपको देना पड़ेगा, यह हमारी other problem आने वाली है, हमने क्या किया, जब हमने कहा कि shares बनाने वाले हैं, हमारे companies आपसको बताना पड़ता है publicly कि हमारे shareholder कौन कौन है, इतने सारे लोगों का कैसे करोगे, अब हमने सोचा एक company है UK में, इस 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 प्रप्रप्लम राइब हमने लोगों को shares देने हैं, and we want them to be authentic shareholder, and we want them to have the certificates and everything, तो हमने शुरू में देख लिया, कई सारे platform में चेकी है, एक platform में वेस्टिड, UK में है, और वेस्टिड में क्या होता है, कि जब तुम्हारे employee stock option scheme होती है, people go there, क्योंकि तुम अपने employees को दे सकते हो, और हमारी जो scheme एक ताह से उसकी extension है, कि it's not just employees, it's everyone, तो हमने उनसे उस तेम बात करी हलके से, तो हमने का कौन सा plan ले सकते हैं, उनने का यह plan unlimited है, कितने भी लोग डाल सकते हो तुम, मैंने का ठीक है, उनने उनकी website पर लिखा हो है, उसमें लिखा हो है unlimited, ठीक है, तो हमने का ठीक हम sign कर लेंगे, हमने सोचना ही बंद कर दिया, हमने का ठीक हम इस platform को यूज कर लेंगे, और इससे हमको यह टंशन खतम हो जाएगी, हम कि शेर्स हमने यहां दे दिया है, तो यह उनको लोगों को दिये जा रहे है, लोग, people can log in, and they can see their shares, that's how employee stock option scheme works, we want to do something formal, proper, फिर जब हमने, आ गए न हमने का ठीक हम पैसे दरे को त्यार रहे हैं, we are expecting 10 lakh, 10 lakh? तो इतने unlimited नहीं हैं, I mean it says unlimited, we don't mean that unlimited, and this is a big company, I mean how much is your limit, he says it doesn't have any company, but he loved the idea, he says that this is the kind of thing we want to do, he invested, he says this is the kind of thing you want to give shares to people who are contributing to the company, that's the whole thing we want to do, but we don't have the capability, to give to millions of people, then we checked on several platforms, there was no platform in the world, which we give 10 lakhs to 10 lakhs, so then we started it alone, and we said that we can't do this, we will do this to ourselves, that was like a very strange problem, because it's a first-of-a-kind project, this is a problem, like other problem was, when we started it, I said that I had money, so I thought that I had to do it, I had about 1 lakh pound, I said that I had to put it, actually I had to put it on Facebook, and I said that I'm going to make something like Facebook, and I went to London with a contractor, and I said that we need to make this, and he said that it will be done, and there are many contracts, and everything will be done, and I said that everything will be done, and I said that I have to put it on the deposit, and it's been 3-4 months, and I said that they have to make this, and I did make this car, and I made a car, and I made a car, and they didn't go to the car, and there was nothing left behind it, and I said that I have to put it on the car, and I said that I have to put it on Instagram, and at that time, I realized how much you need a technical co-founder, and my co-founder wasn't the other, I realized that it doesn't work from spending money, you need technical people, even my co-founder is actually my school time friend, and we had some family issues, you know, some people passed away, and he then, then he came fully in, and nothing about that, Abhijit, you know, he then, then we have been testing, now we have built another platform, okay, so first class car has increased, and this took another one year, but, just like we have improved a little speed, everything broke down, just like we said, what happens, if you test 10,000,000 people, will it go or not, we have done 10,000,000, and everything broke down, okay, these things take a lot of time, energy, which is why I think, it's so hard to do, it's so hard to do, it's so hard, it's so hard, wow, but it's inspiring also, at the same time, that all of you have a ticket, on your passion project, and Gagan, I am hoping that, this project is very big, just remember, that we have received a code, which will get people in the description, so, Gagan, it was very good, and I am pretty sure, that our viewers, also learn a lot of things, so first of all, thank you so much, for coming, and Gagan, parting, if you want to say, one time, if you want to say, one reason, to chatwise, one reason, of all the reasons, Q logo, go chatwise, that would be, up for us, a reason, simple, it's not that, if you think, if you think, we are just like, we have, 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 Instagram, is world's biggest company, but, if the public, we have, definitely, successful, but, I can tell you, that, this is my guarantee, that, I will stick to the plan, you know, we want to do, by the way, we want to do something, which, is very useful for us, that, we want to do something, we want to use this, that, that, we want to do something, that, we want to share this video, and, and, we want to share it, and, you know, word of mouth, is so powerful, क्योंकि हमारे पास हम लोग करोर रुपे नहीं लगाने वाले एड़डाइजिंग पर आप ही लोग हैं जो लोगों को बोलेंगे दो लोगों को बताओ इसके बारे में चाहे तो यह वीडियो शेर करो और I think thank you very much for listening to us थांक यू सो मच और मेरे को अप्रिशेट करना जी है कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था लंडन से आएं बद स्टिल उन्हें इत्तीन देवले तो थांक यू सो मच आने के लिए और बहुत इंट्रेस्टिंग अगर आपको वीडियो पसंद आया है लाइक किजिए शेयर क किजिए सब्सक्राइब किजिए कमेंट्स में एक और चीज कीजिए बिकॉज इससे आई गाइस गगन की टीम को भी हेल्प मिलेगा कि चाट वाइस रिलेटेड आपके दिमाग में भी जो सवाल आ रहे हैं कि अच्छा ये कैसे होगा अगर आपको लगता मैंने कुछ मिस कर लोंगा तil then stay tuned like share subscribe keep learning and keep growing